हेलो my dear स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि B.Ed के बाद M.Ed करने के फ़ायदे। M.Ed जिसे मास्टर ऑफ एजुकेशन कहते हैं, वो आप B.Ed के बाद दो साल का कोर्स कर सकते हैं। M.Ed करने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं आज आपको मैं बताऊंगा बेसिकली। सो अगर वीडियो को आप देखते हैं तो पांच फायदे आपको मैं बताऊंगा M.Ed करने के। तो अगर आप B.Ed कर रहे हैं या B.Ed कर चुके हैं या टीचर बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। गाइस, मैं गौरव भारद्वाज और B.Ed से रिलेटेड काफ़ी वीडियोस मैंने बनाई है। आप B.Ed करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखिएगा। अभी बात करेंगे कि B.Ed के बाद अगर M.Ed करते हैं तो दोस्तों उसका फ़ायदा क्या है। M.Ed जिसे मास्टर ऑफ एजुकेशन कहते हैं, ये दो साल का बेसिक कोर्स है जो एन सी टी ई के द्वारा कराया जाता है। पहले ये एक साल का कोर्स होता था, लेकिन अब ये दो साल का कोर्स है। इसके फ़ायदे इतने हैं कि जो टीचर बनना चाहता है और अगर उसको M.Ed कर लेता है तो जैसे कहते हैं ना, चार चांद लग गए। हाँ जी, जैसे दूध में मलाई आ जाए और मक्खन मार के कोई चीज़ मिल जाए तो बस ऐसे ही होता है M.Ed। तो सबसे पहला फ़ायदा M.Ed का। अगर आप मुझे कहेंगे तो M.Ed के बारे में और डिटेल के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन फ़िलहाल बस इसके फ़ायदे की बात करते हैं क्योंकि फ़ायदा पता लगेगा तभी हम इसे करना चाहेंगे, है ना। सो सबसे पहला फ़ायदा है M.Ed कॉलेज, M.Ed जो होता है वो B.Ed कॉलेज का टीचर बन सकते हैं। M.Ed जो कोर्स होता है जिसे मास्टर ऑफ एजुकेशन कहते हैं, अगर आप M.Ed कर लेते हैं B.Ed के बाद, लेकिन एक चीज़ याद रखिए, M.Ed करने का फ़ायदा तब होगा जब आपके B.Ed में 50% मार्क्स आएंगे और ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स होंगे, B.Ed में 50% मार्क्स होंगे, 50 प्लस होंगे, तब आपका फ़ायदा होगा M.Ed करने का, ठीक है ना। सो जिनके मार्क्स करने हैं वो इंप्रूवमेंट भर सकते हैं और भी ध्यान दे सकते हैं, और अगर एक साल बचा है तो उस पर ध्यान दे लीजिए और अच्छे मार्क्स बनाइए। सो अगर आप M.Ed कर लेते हैं और M.Ed के साथ एजुकेशन सब्जेक्ट से नेट क्वालिफाई कर लेते हैं, नेट का एग्जाम होता है ना, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, उसे आप M.Ed के बाद क्वालिफाई कर सकते हैं, तो आप B.Ed कॉलेज के लेक्चरर बन सकते हैं। जी हाँ दोस्त, आप प्रोफेसर बन सकते हैं B.Ed कॉलेज में पढ़ाने वाले। दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा, बीटीसी डीएलएड आपने नाम सुना ही होगा, उनका भी कॉलेज जो होता है जिसे हम डाइट कहते हैं, वहाँ के आप टीचर बन सकते हैं। उसके लिए आपको नेट क्लियर करने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर खाली M.Ed हैं तो आप B.Ed कॉलेज के भी टीचर बन सकते हैं, जिसकी तनख्वाह लाखों में होती है, लगभग अस्सी नब्बे हज़ार से स्टार्ट होती है। और अगर आप बीटीसी कॉलेज के टीचर भी बन सकते हैं, जिनकी तनख्वाह भी लगभग इतनी ही होती है। सो कितना बड़ा चांस है आपके पास, केवल B.Ed के बाद M.Ed करना है, और वो आपका यूजुअली हो ही जाता है। जिसका B.Ed हो जाता है उसके लिए M.Ed कोई हार्ड नहीं है। वो ऐसे है जैसे कि आप B Com first year, B A first year, second year कर रहे हो। तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा वो है T G T P G T। T G T जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर कहते हैं, इनकी भर्ती निकलती है टेंथ तक पढ़ाने वाले और ट्वेल्थ तक पढ़ाने वाले, इनकी भर्ती में वेटेज मिलता है। अगर आप B.Ed करके भर्ती को भरेंगे और आप M.Ed करने के बाद भर्ती को भरेंगे तो आपकी वेटेज M.Ed करने के बाद ज़्यादा होगी, यानी कि हर स्टेट में अलग-अलग रूल बने हुए हैं, एक्स्ट्रा मार्क्स आपको मिलते हैं।
जैसे आपके टोटल मार्क्स अगर 80 बनेंगे तो M.Ed करने के बाद हो सकता है बयासी या तिरासी बने। वेटेज जो होता है, दो या तीन का वेटेज आपको कम से कम मिलता ही मिलता है। तो M.Ed करने के फ़ायदे होते हैं कि आपके गवर्नमेंट टीचर बनने के चांस और अधिक बन जाते हैं। तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा कि जो आप डिग्री कॉलेज में जो बीए एजुकेशन सब्जेक्ट होता है, अगर आप M.Ed करने के बाद एजुकेशन से नेट क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप बीए सब्जेक्ट्स के डिग्री कॉलेज के प्रोफेसर बन सकते हैं, जो बीए पढ़ाता है। सोचिए सैलरी कितनी होती है डिग्री कॉलेज के प्रोफेसर की और काम कितना होता है है ना। अभी इस बारे में डिस्प्यूटेड चल रहा है कोर्ट में, क्योंकि पहले ये भर्ती होती थी लेकिन बीच में इस पर किसी ने वो लगा दिया था कि एजुकेशन के लिए एजुकेशन से ही मतलब कुछ ऐसा इशू चल रहा है, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि इस यही रूल है, यही चलेगा आगे भी। लास्ट बट नॉट लीस्ट, बहुत सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस ऐसे हैं जहाँ पर डायरेक्ट प्रिंसिपल की भर्ती निकलती है, यानी कि आप प्रिंसिपल का एग्जाम भी क्वालिफाई कर सकते, प्रिंसिपल की भर्ती निकलती है, वो एग्ज़ाम आप दे सकते हैं। तो उसके लिए आपको ये M.Ed करना पड़ेगा। अगर आप प्रिंसिपल बनना चाहते हैं किसी इंटर कॉलेज में, टेंथ तक वाले कॉलेज में, एट्थ तक वाले कॉलेज में, तो उसके लिए B.Ed के साथ M.Ed होना बहुत ज़रूरी है। वो M.Ed ही मांगते हैं, तभी आपकी ये प्रिंसिपल की भर्ती आप भर सकते हैं। तो दोस्त आप सोचिए, खाली B.Ed करके आप केवल टीचर बन सकते हैं, वो भी दसवीं या बारहवीं तक के, लेकिन M.Ed कर लेते हैं तो आपके कितने चांस बढ़ जाते हैं, कितने, और बहुत कम लोग M.Ed कर रहे हैं आज की डेट में। अगर आप कर लेते हैं तो ये एक चार चांद लग जाएंगे एजुकेशन में। तो ये मेरी वीडियो थी, और कोई बात जानी हो तो कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक प्रेस कर दीजिए। ठीक है दोस्त, कोई और क्वेरी हो तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, वहाँ मैं लाइव आता रहता हूँ, वहाँ पे बातचीत करेंगे। बाय बाय, जय हिंद।
How'd you get so far away? How'd you get so far away?